हर साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। इस दिन देश के चुनावों में अहम भूमिका निभाने वालों को पुरस्कृत किया जाता है। इस साल जिन लोगों को पुरस्कार दिया जा रहा है, उनमें सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत काम करने वाले bureau of outreach and communication के प्रधान महानिदेशक सत्येंद्र प्रकाश भी शामिल हैं।
भारतीय चुनाव आयोग वोटर्स पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए एक प्रोग्राम रन करती है, जिसे systematic voters education and electoral participation perform programme कहते हैं। और इस प्रोग्राम के तहत ऐसी कोशिश होती है कि आने वाले हर चुनाव में वोटर्स की पार्टिसिपेशन बढ़े, जो परसेंटेज है उसकी प्रतिशत में सुधार आए। और इस क्रम में bureau of outreach and communication, जो सूचना प्रसारण मंत्रालय का आउटरीच विंग है, ये एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज करता है अक्रॉस द कंट्रीज. और एक्टिविटीज़ जो हैं वो चुनाव आयोग के साथ मिलके होती है, जिसमें राज्यों के जो मुख्य चुनाव अधिकारी होते हैं उनके साथ सहयोग से उनके कंसल्टेशन में इसे आयोजित किया जाता है। और हमारी प्राथमिकता होती है उन क्षेत्रों को चुना जाए जहां पे वोटर्स का पार्टिसिपेशन काफ़ी लो रहा है। और जो हम प्रोग्राम करते हैं उसमें प्राइमरली ये आउटरीच एक्टिविटी है, जिसमें door to door campaign involve होता है। साथ में हम मोबाइल वीडियो वैन्स के थ्रू जो ब्रांडेड वैन्स होती हैं उसमें ऑडियो अनाउंसमेंट और लोक संगीत नाटक ब्यूरो जो है हमारा, सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन जिसे कहते हैं, उनके कलाकारों के माध्यम से लोक नृत्य, लोक संगीत इत्यादि के माध्यम से लोगों को आकर्षित किया जाता है और उनकी अहमियत चुनावों में क्या होती है इसके बारे में उन्हें जानकारी दी जाती है। और अभी जो इस बार हमारा चयन हुआ है डिपार्टमेंटल कैटेगरीज में बेस्ट अवार्ड मिल रहा है हमें, उसके लिए 2019 का आम चुनाव और उसके बाद होने वाले bureau of outreach and communication, सूचना प्रसारण मंत्रालय की अहम भूमिका रही है वोटर्स को एजुकेट करने में, इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन बढ़ाने में, और उसी के रिकग्निशन में इस अवार्ड को दिया जाता है।
ABP News आपको रखे आगे।